Hello everyone and welcome back to our YouTube channel ArcheTalks तो आज की इस वीडियो में मैं आपको वीडियो में बताने वालोगी किस तरह साप Infosys के इंटर्वी के लिए प्रिपार कर सकते हो जैसे के आप स्क्रीन पर देख सकते हो यहाँ पर मैंने Infosys से results से related वीडियो बनाया है Infosys के rejection mail से related वीडियो बनाया है जो कि आप वीडियो जाकर देख सकते हो अगर आप 20 सेगंड अगस को आपने Infosys का exam दिया है तो यह दो वीडियो आपके लिए बहुत ज़दे यूसफुल होने वाले दोनों ही वीडियो की लिंक में आपको description, i button दोनों में provide कर दूँगा वहाँ से जाकर आप यह वीडियो शेक आउट कर सकते हैं आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले किस तरह आपको Infosys के interview के प्रिपार करना है किस तरह आप Infosys का interview crack कर सकते हो तो मैं आपको simple चीज़े बताने वाला हूँ, बहुत easy methods बताने वाला हूँ, जिससे आप Infosys का interview clear कर सकते हो उससे पहले दोस्तों आप हमारी चैनल पर नए हो तो चैनल को subscribe कर दीजिए और हमारा telegram चैनल जोइन कर लीजिए Infosys से रिडेट जो भी update है definitely आपको चैनल पर सबसे पहले देखने मिल जाएंगी पूरे YouTube पर तो आपके लिए हमारा चैनल बहुत ज़्यादे useful होने वाला है तो सबसे पहले हम बात करने वाले कि क्या-का interview का round होने वाले है कौन से round होने वाले है, किस तरह से आपको question पूछे जाने वाले है किस तरह से prepare करना है, कौन से topics पे जाधा focus करना है सबी चीज़ हम देखने वाले है तो इस वीडियो का target कर रहेते हैं, हम thousand likes तो अगर आप इस वीडियो पे thousand likes कर देते हैं तो मैंने आपके लिए एक वीडियो बना कर रखे है कि किस तरह से आपको introduction देना चाहिए इंटर्वियो में, तो वो वीडियो में upload कर दूँगा अगर आप इस वीडियो पे thousand likes कम्प्लीट कर देते हैं मैं आपके लिए बहुत ज़्यादा research करता हूँ और research करने के बाद ही आपके लिए कुछ वीडियो बनाता हूँ तो आप भी मेरे help कर दीजे, अगर आप इस वीडियो को like करते तो मुझे भी motivation मिलेंगा और मैं आपके लिए और ज़्यादा efforts करके वीडियो बना पाऊँगा, तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते है जैसी कि आप screen पर देख सकते हैं, यहाँ पर आपको दिखने मल जाता है Infosys interview round, तो Infosys interview round दिखने मल जाते हैं, पहला जो round होता है वो online test होती है, जो कि आप already clear कर चुके हो, बहुत सारे candidates जिनको selection mail आ चुका है, अगर अभी तक कि आपको selection mail नहीं आया है तो आपको और 1-2 दिन रुख जाना है, आज ही result अनाउंस हुआ है 1-2 दिन में आपको interview का mail आ जाएगा पहला round online test होता है, जो कि बहुत सारे candidates क्यालिफाइ कर चुके है Second round होता है, TR round और HR round, यह face-to-face interview round होता है कभी-कभी TR round और HR round अलग-अलग भी होता है, लेकिन most of the time TR और HR round combine ही होता है एक ही interviewer होता है, जो कि आपसे technical questions और HR questions दोनों ही टाइप के questions एक ही interview में एक ही slot में पूछ लेता है interview की बात कर ली जाए, interview duration की, तो maximum 20 minutes लगते है और minimum की बात कर ली जाए, आपको 10-15 minutes में interview का clear हो जाता है लेकिन maximum आपको यहाँ पर 20 minutes लग जाते है interview के लिए तो यह interview की duration होने वाली है, जैसे कि मैंने आपको बताया, एक ही interviewer होने वाला है एक ही time पे आपको technical questions, HR questions, दोनों ही questions पूछने वाले है तो इस सारे से हो गए infosys interview rounds अब बात कर ली जाए कि क्या क्या चीज़े important होने वाली है तो आप देख सकते हो project important है और not तो बहुत सारे लोगों को यह doubt होता है कि project जो होता है आपका final year का वो important होता है या नहीं होता है internships important होती है या नहीं होती है तो guys मैं आप सभी को बता दूँ definitely यह बहुत ज़्यादा important होता है आप सभी के लिए infosys देए अगर आप कोई भी company का interview देने जा रहे हो तो project और internship बहुत ज़्यादा matter करती है infosys के मैं बात कर लो interview जो है difficulty level की बात कर ली जाए तो easy to moderate होता है ज़्यादा difficult नहीं होता है कुछ basic questions में आपको बताने वालो अगर आप उतने questions prepare कर लेते हो तो high chances है कि आपका interview में selection हो जाए project important or not तो project definitely बहुत ज़्यादा important होता है आपको अपने projects में जो भी questions project जिस basis पे था उससे related जो भी questions है वो आपको prepare कर लेना है आपका project में role क्या था किस topic पे आपने project किया था यह सभी चीज़े आपको knowledge होना चाहिए अगर आप यह questions है वो definitely 100% आपसे पूछा ही जाएगा कि आपका project में role क्या था आपका project किस basis पे था उससे related surrounding questions पूछे जाएगे तो यह आपको अच्छे से prepare कर लेना है second चीज़ आती है internship तो अगर आपने internship की हो तो बहुत अच्छी बात है अगर नहीं भी किये तो भी कोई दिक्कत की बात नहीं है लेकिन अगर आपने की है तो यह आपके लिएक plus point आ जाता है internship में भी आपको पूछा जाएगा कि क्या आपका role था क्या क्या आपने work किया क्या क्या चीज़े आपको सीखने मिली तो यह सभी चीज़े आपको Infosys के interview में पूछा जाएगा तो यह दो important points है project और internship से related उसके बाद आपको सबसे पहली चीज़े पूछी जाएगी आपको अपना introduction पूछा जाएगा तो यह चीज़ आपको ध्यान में रखनी है आपको बहुत यह अच्छे से अपने आपको represent करना है आपको अपना introduction प्रिपैर कर लेना है और वही introduction आपको interviewer के सामने put out करना है introduction की basis पे आपको आगे के question पूछे जाएगे and as you all know first impression is the last impression तो आप जो अपना introduction देते हो introduction से आपका impact पड़ता है interviewer पर तो आपको अच्छे से अपना introduction प्रिपैर करना है introduction से related वीडियो में already बना चुका हो लेकिन मैंने upload नहीं किये अगर आप इस वीडियो पे 1000 प्लस लाइक कर देते हो तो definitely मैं जल्दी से जल्दी introduction का वीडियो upload कर दूँगा हमारे YouTube चैनल पर तो जल्दी से जल्दी 1000 लाइक कर दीजिए अपने friends के साथ भी वीडियो शेर कर दीजिए तो introduction most important चीज़ है second चीज़ आ जाती है resume आपने resume में जो भी चीज़े mention की गई है वो सभी चीज़े आपको पूछी जाने वाले है तो आपको याद करने कि आपने resume में क्या के mention किया है आपने resume में जो भी skills mention की गई है वो skills के बारे में आपको पता होना ही चाहिए आपको अपनी resume के साथ honest होना चाहिए आपको resume में कुछ भी mention नहीं करना चाहिए जो skills आपको आती है जो आपको पता है वही चीज आपको mention करना चाहिए अगर आपके पास resume होंगा जो कि आपने upload किया था तो वहाँ पर जो भी चीज़ आपने mention की गई है उसके बारे में prepare कर लिजे अगर कुछ extra चीज़ आपने mention की गई है जो कि आपको नहीं आती है तो भी आप interviewer के साथ honest रहिए उनको बता दीजे कि मुझे यह चीज आती है यह चीज नहीं आती है ठीक है तो यह चीज आपको honestly बतानी चाहिए अब बात कर लिए जाए important points तो यहाँ पर आपको important points देखने मिल जाते है important points for infosys interview तो infosys interview में क्या के important points होने वाले final year project तो final year project का बहुत ज्यादा impact पड़ जाता है तो SDLC के बारे में भी आपको अच्छे से prepare करने लाना है C and C++ basic languages होती है तो इसके इससे related जो भी questions है वो भी आपको prepare कर लेना है मैं आपको कुछ questions भी बताने वाला हो selective questions and उसके answers भी provide करने वाला हो तो वीडियो आपको देखते रहे है आपके लिए बहुत जाजी useful होने वाला है फिर आज आता है certification अगर आपने lockdown के time पे कोई certification किया है या तो कभी भी आपके graduation के time पे कोई भी certification प्रोग्राम किया है या उसके बात किया है तो यह आपका एक impact पड़ता है या आपके लिए प्लस point आजाता है कि आपने out of the box जाकर कुछ new चीज़े सीखने के कोशिश किये तो certification भी एक impact करती है आपका interview में तो यह सबी इंपोर्टेंट points है इसका आप screenshot ले सकते है और इसके उपर prepare कर सकते है फिर आज आते हैं देख ले था हम Infosys के technical questions तो कौन से questions पूछे जाते हैं वो मैं आपको बता रहा हूं Infosys technical interview question तो सबसे पहले आता है explain oops concept with example तो oops concepts के बारे में आपको पूछा जाता है what is normalization of database joints and keys explain the functionality of linked list यह जो भी questions में आपको बता रहा हूं यह most asked question है जो कि Infosys के interview में पूछे जाते है मेरे experience के तुरू में आपको बता रहा हूं previously 2-3 बार जो recent hiring हुई है उसमें यह questions पूछे गए है बहुत सारे candidates हमारे channel के तुरू select हुए है तो उन्होंने उनको यह questions पूछे गए थे तो वही questions में आपको बता रहा हूं OPS concepts के बारे में बता रहा है what is normalization of databases joints and keys explain the functionality of linked list what is inheritance what are the different type of inheritance what are the loop statement यह पूछा जाएंगा what are the four basic principles of OPS what are the conditional statement what is database management system please different advantage of DBMS तो यह जो particular questions है आपको अच्छे से प्रिपार कर ले दे अब बात की जाए कि आप यह questions तो आपको पता जल गए अब इसके answers कहा मिलेंगे तो इसके लिए एक website है दोस्तो जावा आप देख सकते हो जावा टीपॉइंट करके एक website है जहां से आप prepare कर सकते हो इसकी link में आपको description में provide कर दूँगा यहाँ पर आपको Infosys के interview questions provide की जाते है HR questions बोला जाए य जो भी questions मैंने mention किये है सभी questions के आपको यहाँ पर answer देखने मल जाते है different type of inheritance what are loop statements सभी चीज़ आपको यहाँ देखने मल जाते है तो यह आप अच्छे से prepare कर सकते हो इसकी website की link में आपको description में provide कर दूँगा जो कि आप जाकर check out कर सकते हो difference between C and embedded C यह भी चीज़ देखने मल interview में पूछे जाएगे तो definitely यह website आप check out कर सकते हो अब बात कर ली जाए यहाँ पर हमारा second point की यह तो बात होगी technical interview की अब बात कर ली जाए HR interview मतलब आपको HR questions कौन से कौन से पूछे जाएगे यहाँ पर आपको देखने मल जाता है tell me about yourself तो यह questions बहुत जादा important है यहाँ प आपको अपने strength के बारे में बताना है अपने weakness के बारे में भी बताना है weakness से related question पूछा जाएगा what are your weakness do you have a blind spot तो यही question है आपको इस सरे से भी पूछा जाता है पूछा जा सकता है do you have a blind spot इसका मतलब यह होता है यहाँ पर आपको अपनी weakness बतानी होती है why should I hire हूँ तो कोई भी company आपको few hire करनी चाहिए यह question का भी answer आपको यहाँ पर question पूछा जा सकता है तो इसका भी आपको prepare कर लेना है why did you leave your last job तो अगर आपको कोई experience है previous तो उससे related ही आपको question पूछे जाएगा where do you see yourself 5 years from now तो इसका answer आपको दे देना है are you a team player do you have any questions for me तो last question आ जाता है कि आपक पूच सकते हो interviewer से तो यह सभी questions के answer आपको इस particular website पर मिल जाएंगे यहाँ पर आप scroll down करूँगे तो आपको HR question की भी answer दिखने मिल जाते है जो कि अगर आप अच्छे से prepare करूँगे तो आप definitely 95% chance है कि आप clear कर लो 5% totally आपके उपर है कि किस तरह से आप perform करते हो interview के लिए त और भी बहुत सारे questions है आपको HR question, technical question जो भी इस particular website पर है सभी आपको prepare कर लेना है अच्छी नरीके से और बहुत ज़्यदा chance है कि आपका selection हो जाए तो I hope आपको सभी चीज़े समझ में ही हो अगर आपको कुछ भी doubt होता है तो आप मुझे comment section में पूछ सकते है हमारा telegram channel join कर स and thanks for watching this youtube video till the end